नमस्कार, Haribhoomitv के इस कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे gopal kanda के फटके की। हलोपा सुप्रीमो gopal kanda के झटके से सिरसा और फतेहाबाद के भाजपा नेता सदमे में हैं। उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। मुख्यमंत्री नायब सैनी बुधवार को सिरसा के दौरे पर थे। इस दौरान उनकी विधायक व हलोपा सुप्रीमो gopal kanda से लंबी चर्चा हुई। उन्होंने उनके आवास पर नाश्ता भी किया। इसके बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए नायब सैनी ने यह कह दिया कि भाजपा और हलोपा साथ साथ हैं, मिलकर विधानसभा चुनाव लड़ेंगी। बस बात इतनी ही थी। इतने में ही सिरसा और भाजपा दो जिलों के भाजपाई सकते में आ गए। उसके बाद से लगातार चर्चाएं हैं कि भारतीय जनता पार्टी हलोपा के लिए पांच विधानसभा सीटें छोड़ सकती है या फिर पांच सीटों पर दोनों भाइयों की gopal kanda व गोविंद कांडा की ड्यूटी लगा सकती है। चर्चा में सबसे पहले बात यह है कि gopal kanda sirsa से विधानसभा चुनाव लड़ेंगे हलोपा की टिकट पर, वह रानिया से उनके भाई गोविंद कांडा हलोपा के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा तीन सीटें उन्हें कौन सी मिलने जा रही हैं, इस पर लगातार चर्चाएं हैं और इन चर्चाओं ने भाजपा नेताओं की सांसें उखेड़ दी हैं। चर्चा यह भी है कि हलोपा ने भारतीय जनता पार्टी से ऐलनाबाद, फतेहाबाद व रतिया की सीट मांगी है। इस पर चर्चा के लिए gopal kanda haryana प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान से भी मिल चुकी हैं। लगभग पहले चरण की बातचीत फाइनल हो चुकी है। अब बात करते हैं जहां से गोविंद कांडा चुनाव लड़ेंगे, रानिया की। रानिया से वर्तमान में रणजीत चौटाला विधायक हैं। पार्टी ने उनको हिसार से लोकसभा का टिकट दिया था, लेकिन वे हार गए। चुनाव हारने के तुरंत बाद रणजीत चौटाला ने एक बार फिर रानिया में चुनाव प्रचार शुरू कर रखा है। वो लगातार जनसंपर्क कर रहे हैं। अगर यह सीट हलोपा के कोटे में जाती है तो रणजीत चौटाला क्या करेंगे? सबसे बड़ा प्रश्न यही है कि रणजीत चौटाला को कैसे मनाया जाए। फतेहाबाद के हालात तो इससे भी विकट हैं। यहां से कुलदीप बिश्नोई के भाई दूड़ाराम विधायक हैं। हालांकि बीते दिनों हुई नायब सैनी की रैली के दौरान दूड़ाराम उम्मीद के मुताबिक भीड़ नहीं जुटा पाए, लेकिन उनका टिकट काटना इतना सरल नहीं होगा। अगर हलोपा फतेहाबाद से उम्मीदवार खड़ा करती है तो दूड़ाराम को मैदान छोड़ना होगा। इसके फिलहाल आसार नजर नहीं आते। फतेहाबाद के अलावा हलोपा ने जो सीट मांगी है वो है रतिया। रतिया सीट पर सिरसा की पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल लगातार चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं। वो लगातार जनसंपर्क में भी जुटी हैं। अगर रतिया की सीट हलोपा के पास जाती है तो सुनीता दुग्गल पर यह दूसरा वार होगा। पहले वो सिरसा से सांसद थी, उनका टिकट काट करके अशोक तंवर को मैदान में उतारा गया।
इसको लेकर भी सुनीता दुग्गल खासी मुखर रही हैं। वो सार्वजनिक मंचों से यह बात कह चुकी हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें वीआरएस देने जैसा काम कर दिया है। अब अगर रतिया से भी उनका टिकट काटा गया तो पार्टी के लिए मुश्किल होगी। वैसे भी 2019 के विधानसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी को सिरसा से एक भी सीट नहीं मिली थी। अब भाजपा को लगता है कि हलोपा का साथ मिलने से पार्टी वहां बेहतर प्रदर्शन कर सकती है, लेकिन इस बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद ने भाजपा नेताओं की नींद खराब कर दी है। बात सिरसा की करें तो 2019 में यहां से रातू सरिया भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़े थे। वो लगातार अब भी जनसंपर्क कर रहे हैं। इसके अलावा पूर्व चेयरमैन जगदीश चोपड़ा के बेटे अमन चोपड़ा भी प्रचार में जुटे हैं। अगर यह टिकट हलोपा को जाती है तो वहां से एक अन्य उम्मीदवार पूर्व राज्यपाल गणेशी लाल के बेटे मनीष गोयल को भी झटका लगना तय है। वे भी चुनाव प्रचार की तैयारी में हैं। अगर वहां गोविंद कंडा चुनाव लड़ते हैं और भाजपा उनसे गठबंधन करती है तो इन सभी नेताओं का घर बैठना तय है। इन नेताओं की नाराजगी भाजपा पर भारी पड़ सकती है। बस इसी को लेकर के भाजपा नेता संकट में है, सदमे में है। आलाकमान क्या आदेश करेगा यह तो बाद की बात है, लेकिन इन लोगों का जो जनसंपर्क चल रहा था वो फिलहाल ठंडा पड़ गया है। हालांकि अभी तक ना तो भारतीय जनता पार्टी आलाकमान ने यह खुलासा किया है कि हलोपा किन किन सीटों पर चुनाव लड़ेगी और न ही हलोपा ने इसका कोई संकेत दिया है, लेकिन अंदर खाते जो चर्चाएं चल रही हैं उसी से ही भाजपा नेताओं की सांसें उखड़ी हुई हैं। वे लगातार यह टोल लेने में जुटे हैं कि हलोपा किन किन सीटों पर दावा ठोक रही है। गोविंद कांडा और gopal kanda दोनों चुप हैं। वो इन दिनों बागेश्वर धाम के सिरसा आने की तैयारियों में जुटे हैं। दोनों भाई तो व्यस्त हैं, लेकिन भाजपा के अन्य नेता खासे परेशान हैं। उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें, कहां से पता करें। बस परेशानी यही है कि टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा। आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसे लगा, अपनी प्रतिक्रियाएं जरूर दें। आपकी प्रतिक्रिया हमारा मार्गदर्शन करती है। अगर प्रोग्राम अच्छा लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।